हेलो गाइज कैसे हैं आप सभी आशा करता हूं कि अच्छे होंगे गाइज लास्ट वीडियो हमने एसेंबल कैसे किया जाता है यह जाना था आज की पीडियो भी हमारी थ्रेट फास्टनर से ही है बट आज हम डिफरेंट टाइब बोल्ट के बारे में बात करेंगे और उन्हें कैसे ड्रो किया जाता है यह जानेंगे तो सबसे पहला जो बोल्ट है हमारा वो स्कॉयर हेड़ेट बोल्ट विद्ट इस्कॉयर नेक के साथ है तो इसे ड्रो करते हैं फिर इसके बारे में डिसक करेंगे करेंगे झाल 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 हेड बोल्ड विद इसक्वाय नेक के साथ त्यार हो गया है गाइस हमने इसमें 20 डाया एजूंग किया है तो जहां भी डी मेंशन होगा वहां हमें 20 से मंटिप्लाइ करना पड़ेगा यह हमारा एफ है 1.5D प्लस 3 mm यानी 33 mm हो जाएगा यहां से यहां रेडियस 16.5 mm यह भी हमारा एफ है तो यह भी इसी के इक्वल रहेगा और यह आर्क हमारी एफ है तो यह 33 कॉर्णर से 33 का आर्क लेंगे हम तो हमारा यह चेंपर रेडियस लग जाएगा 0.75D है यानी 15 mm और यह स्कॉयर नेक 0.75D है तो यह भी 15 mm होगा यह डाय हमारा 20 है यह हमारा डी है और यह थ्रेड है हमारी गाइज यह हमारा फर्स्ट आंगिल में है इसे हम उपर से देखके नीचे बना रहे है तो यह पोर्षन हमारा हीडन रहेगा बाकि यह दोनो डॉटेट रहेंगे हमारे तो गाइज आप जो नेक्स है वह हमारा टी हैड वोल्ट पिर प्कीत बाइज़ से उसागई खुटेट से घुटेट में हमारा के भाइज यह दोनो एलो फिर शाइज़ ऑ्कीत कशी झाल झाल इस प्रकार हमारा T head bolt complete हो गया है यह portion हमारा D रहेगा यह length हमारी 1.75D यानि 35 mm हो जाएगी यह भी same रहेगी यह height हमारी 0.75D है तो यह हमें 15 राप्त होगी और यह भी 15 होगी कहें कि die हमारा 20 है यह front है यह top है जब हम उपर से देखके नीचे भी बनाएंगे तो first angle होगा तो यह कि हमें clear measure आएंगे अगर हम यहां से देखके उपर व्यू बनाते यह person हमारा dotted रहेगा यह भी square neck के साथ तेयार है यहां पर 45 डिगरी का चेंपर होता है thread length हमारी जो होती है 2D plus 6 mm रखी जाती है less than 150 mm length के लिए जो next हमारा bolt है वह है hook bolt अब उसे भी draw करते है झाल यह हम झाल बनाते है पाल यह हमारा क्राइब पाल यहां टूरहीं इस वह दुगा है. आपके हमारा है इसप्टर बत्रिग्छर कुछर हो यह हमारा करते है झाल झाल इस प्रकार हमारा हुग बोल्ड भी कंप्लिट हो गया यह हमारा डी रहेगा यह भी डी रेडियस हो गया याहनी 20 का यह हमारी 0.75D 2D ले सकते हैं जो हमारा स्कॉयर नेक है यह अमारी थ्रेड है यह डाया हो गया और इसे भी हम उपर से देखके नीचे ड्रॉ कर रहे हैं तो यह हमारे किल्यर आएंगे प्लेइन स्पेस है अब नेक्स हम द्रॉक रहेंगे आई वोल्ड आप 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 झाल झाल इस प्रकार हमारा आई बोल्ट भी कम्प्लीट हो गया है यह हमारी जो लेंद्थ है तू डी है यानि 40 mm क्योंकि मंटिप्लाइ करेंगे तू को 20 से तो 40 mm हो जाएगी हाइट हमारी 20 रहेगी यानि डी यह डाया हमारा डी है और यह हमारा तू डी का सरकल है यानि 40 mm तो रेडेस हमारा 20 mm हो जाएगा यह इडन पॉर्षन इस सरकल का है यह हमारा डायर आएगा और यह थ्रेड होगी डायर अमारा डी है यानि 20 mm यह हमारा टॉप व्यू है और यह फ्रेंट अगर हम उपर से देख रहे हैं तो यह पॉर्षन हमें डॉटेट किलियर दिखाए देंगे तो आज हमने जाना कि डिफरेंट टाइप बोल्ट कौन-कौन से होते हैं और उन्हें ड्रॉग कैसे किया जाता है तो आप वीडियो को स्टप बाइस्टप फॉलो करके इन्हें आसानी से ड्रॉग कर सकते हैं आपको वीडियो कैसे लगी अगर वी करना न भूलें थैंक यू गाइस थैंक यू बहुर वाचिंग माई वीडियो थैंक यू सो मच